नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। कनाडा के प्रधानमंत्री Justin Trudeau ने कनाडा के अंदर khalistani आतंकवादी Hardeep Singh Nijjar की जो हत्या हुई उसका आरोप भारत पर लगा दिया और उन्होंने ये बयान संसद के अंदर दिया और उन्होंने कहा कि ये जो निज्जर की हत्या हुई है ये कनाडा के अंदर, इसके पीछे भारत का हाथ है और हम ऐसा सहन नहीं करेंगे, हम इसकी पूरी जांच कराएंगे और कार्रवाई करेंगे। अब सवाल ये उठ रहा है कि जो वहां हत्या हुई है Hardeep Singh Nijjar की, ये व्यक्ति कौन है? क्या कोई एक समाज सेवी है? तो उत्तर है नहीं। ये एन आई ए की लिस्ट के अंदर मोस्ट वांटेड आतंकवादी है, जिसके ऊपर ये आरोप है कि वो कनाडा की धरती पर बैठकर भारत विरोधी अभियान चला रहा है और आतंकवाद को बढ़ावा देने के लिए वहां लोगों की बाकायदा भर्ती कर रहा है। हालांकि ये भारत से गया हुआ है और भारत से उन्नीस सौ बानवे में ये जाकर के इसने khalistani जो फोर्स वहां पर गठन किया और वहां पर जाकर के टी एफ का इसने गठन कर दिया और Khalistan टाइगर फोर्स ये इसने बना दिया और इसके बाद जाकर के उसके जरिए आतंकवाद का फैलाने का पूरा प्लान ये करता रहा है और भारत विरोधी अभियान का हिस्सा रहा है। इसको देखते हुए हमने देखा कि जिस तरह से पिछले दिनों तिरंगे का अपमान हुआ, उसके बाद भारत सरकार ने यह तय किया कि भारत में अब किसी भी आतंकवाद के लिए कोई जगह नहीं है। एक तरफ जहां हमारी सेना और अर्धसैनिक बलों ने पाकिस्तान की जमीन में घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक किया, उसके बाद जिस तरह का कनाडा के प्रधानमंत्री का यह बयान आया है, हालांकि लोग आइडिया पहले से लगा रहे थे और ये कह रहे थे कुछ लोग कि ये वाकई में हमारे जो जेम्स बॉन्ड हैं यानी ajit doval, उनकी टीम का कोई हिस्सा हो सकता है। भारत सरकार ने हालांकि इसको मना किया है कि इसमें भारत का कोई रोल नहीं है और बिना सबूत के कनाडा के प्रधानमंत्री इस तरह का आरोप कैसे लगा सकते हैं। उन्होंने तो लगा दिया। अब उसके पीछे भी सवाल उठ रहा है और आपको बता दूं, मेरे कनाडा में मित्र हैं, उन मित्रों का कहना यह है कि जब यह प्रधानमंत्री का बयान संसद के अंदर आया, उसी वीडियो के नीचे आप देख लीजिए जो कमेंट कनाडा के लोग कर रहे हैं, वो कनाडा के लोग कह रहे हैं कि ये जो Justin Trudeau बयान दे रहा है, ये बयान इसका महंगाई, बेरोजगारी और बाकी जो हिंसा हो रही है उससे ध्यान भटकाने के लिए है और जो ये प्रधानमंत्री है इसको ट्रोल कर रहे हैं लोग, और ये भारत के नहीं तो कनाडा के लोग ट्रोल करते हुए पूछ रहे हैं कि भाई ये जो कनाडा के अंदर रोज हत्याएं हो रही हैं, ये जो कनाडा में अपराध बढ़ रहा है, इस पर आप कुछ नहीं कहेंगे जो कनाडा के मूल नागरिक मारे जा रहे हैं, लेकिन एक आतंकवादी जो घोषित है, जिसको लेकर भारत सरकार ने रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया हुआ है, और आपको बता दें जब रेड कॉर्नर नोटिस जारी हो जाता है तो चौदह मार्च दो हज़ार सोलह को भारत सरकार के द्वारा जब रेड कॉर्नर नोटिस हुआ तो सारे देशों में यह तय हो जाता है कि इस व्यक्ति को किसी भी देश में देखा जाए तो उसको भारत सरकार को सौंपे। लेकिन यहां तो प्रधानमंत्री खुलेआम उसकी सपोर्ट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि साहब इसकी हत्या किसने कर दी। अरे अगर कोई आतंकवादी मारा गया तो मारने वाले को इनाम मिलता है, लेकिन आप कहते हैं हमारे देश में तो बोलने की आजादी है, कोई भारत विरोधी अभियान चलाए, कोई khalistani जिंदाबाद के नारे लगाए, इससे हमें क्या दिक्कत है? भाई आपको दिक्कत नहीं है, लेकिन भारत को दिक्कत है। भारत इस देश के और टुकड़े नहीं चाहता और भारत सरकार इसको कतई सहन नहीं करेगी। अस्सी के दशक में जो आतंकवाद पंजाब के अंदर था उसको खत्म करने में कितने ही लोगों की कुर्बानी गई है, कितने ही सेना के जवान, अर्धसैनिक बल और पंजाब के जो सिख युवक हैं उनकी कुर्बानी गई है। उसके पीछे कितने लोगों की हत्या हिंदुओं की हुई, ये सब जो देश ने देखा, अब इसको दोबारा देखना देश नहीं चाहता। और इसीलिए आपको बता दूं, जो कनाडा के प्रधानमंत्री हैं, इनकी कनाडा से लेकर पूरी दुनिया में इस बात को लेकर लोग जो है इनको ट्रोल कर रहे हैं और ये सवाल पूछ रहे हैं कि आप इस तरह से एक आतंकवादी का खुला जिस तरह से समर्थन कर रहे हैं, तो उस पर कनाडा की सरकार ने भारत के राजनयिक को वहां से निष्कासित कर दिया। उसका तुरंत पलटकर जवाब भारत सरकार ने दिया और Modi जी ने भी जो कनाडा का राजनयिक भारत में रहता था उसको तलब किया और कह दिया पांच दिन के अंदर आप भारत की भूमि छोड़ दें, अब हम कनाडा को सबक सिखाएंगे। कनाडा से जो ट्रेड हो रहा था वो अब ट्रेड भी नहीं करेंगे। और आपको बता दूं, यहां ट्रेड को लेकर के आठ बिलियन डॉलर का ट्रेड यानी एक्सपोर्ट और आठ बिलियन डॉलर का ही लगभग इंपोर्ट कनाडा से होता था, यानी भारत का इस ट्रेड को बंद करने से कोई नुकसान नहीं है। भारत के पास बहुत सारे ऑप्शन हैं और इसलिए भारत ने तय किया कि अब हम तुमको सबक सिखाएंगे। अब अभी तक भारत का दुश्मन नंबर एक चीन और नंबर दो दुश्मन था पाकिस्तान। आज पाकिस्तान की क्या हालत है सब देख रहे हैं, हाथ में कटोरा आ गया है, बर्बादी है। अब यही हाल भारत ने तय किया है कि वो कनाडा का करके छोड़ेगा। जिस तरह से वो अलगाववादी ताकतों को पाल रहा है, कनाडा के प्रधानमंत्री ट्रूडो को लगता है कि वहां जो ढाई परसेंट सिख वोटर है, ऐसा कर कर वो उन सिखों की वोट ले लेगा, लेकिन कनाडा में ढाई परसेंट ही लगभग हिंदू है और वो हिंदू इस ट्रूडो को लेकर के नाराज है। वो कहते हैं कि आप सिख को जो बढ़ावा दे रहे हैं वो भी khalistani मूवमेंट चलाने वालों को, जबकि जो कनाडा में टोटल आबादी सिखों की है, उस टोटल सिखों की आबादी में जो khalistani मूवमेंट के पक्षधर लोग हैं, वो जो कनाडा में मेरा मित्र है वो कहता है कि उसका पक्षधर केवल और केवल दस परसेंट लोग होंगे।
यानी जो टोटल आबादी सिखों की कनाडा में रहती है उसका नब्बे प्रतिशत अपने काम धंधे में बिजी है, व्यापार में बिजी है, नौकरी में बिजी है, उनको इस बात से कोई लेना देना नहीं है। लोगों का कहना है कि जो लोग यहां भारत में, आपने देखा कि जब यहां किसान आंदोलन चला था तो जो असली किसान है वो खेत में किसानी कर रहा था, और जो फर्जी किसान है यानी ठेके पे लेकर किसानी करते हैं, दलाली मंडी की करते हैं, वो आकर सड़कों पे बैठे थे। यही हाल कनाडा में है, जिनके पास कोई काम नहीं है वो वहां धरने और प्रदर्शन में, नारेबाजी में रहेंगे, इसके अलावा वहां कुछ नहीं कर सकते। वहां भी उनको उससे आगे करने की आजादी नहीं है कि वो कहीं तोड़फोड़ कर दें, कहीं मारपीट किसी के साथ कर दें। मैं वहां बात कर रहा था कि भाई वहां हिंदुओं की क्या स्थिति होने वाली है, क्योंकि अब तो जो है Gurpatwant Singh Pannun ने एक वीडियो जारी कर दी है और उसने कहा है कि मैं अक्टूबर तक की लास्ट वार्निंग कर रहा हूं, कनाडा के अंदर जितने हिंदू हैं फिर वो यहां से छोड़ के चले जाएं। तो वो कनाडा में जो मेरा मित्र है वो कह रहा था देखिए यहां इस इसको तो कोई सीरियस लेता ही नहीं है। यहां तो उन्होंने बड़ी मजेदार बात बताई, उन्होंने कहा जो Justin Trudeau है प्रधानमंत्री, यहां इसको कोई सीरियस नहीं लेता। उन्होंने कहा मैं ऐसे अनेक वीडियो बता सकता हूं जिसमें उनके मुंह पर उसको गाली दे रहे हैं। मतलब सोचिए, कल्पना करके देखिए कि हमारे देश में हमारे गृह मंत्री amit shah या प्रधानमंत्री Modi, इनके मुंह पे कोई गाली दे सकता है? लेकिन वहां वो कह रहे हैं कि ट्रूडो के मुंह पर लोग गाली देते हैं। क्यों? क्योंकि वहां आर्थिक स्थिति का बदहाल है, वहां अपराध बढ़ता जा रहा है और बेरोजगारी बढ़ रही है, और इसके कारण से वो लोग कहते हैं कि यहां जो असली मुद्दे हैं वो उस पर कंट्रोल नहीं कर पा रहा है, फालतू की बातों में ध्यान भटकाने की कोशिश कर रहा है, ऐसा लोगों का कहना है। और इसीलिए जिस प्रधानमंत्री को वहां की जनता सीरियस नहीं लेती हो, सोचिए हमारा देश क्या करेगा, तो जानते हैं। और इसीलिए भारत के अंदर जिस तरह से वो दो दिन बिना मेहमान बने रहा, विमान खराब हो गया है, भारत सरकार चाहती तो एक देश का प्रधानमंत्री है भाई, हमारे यहां अतिथि है, दूसरा प्लेन दे सकते थे, लेकिन उसका अपमान करना जरूरी था क्योंकि वो khalistani मूवमेंट को चलाने वाले में लोगों को बढ़ावा देता है। इसको लेकर कैप्टन अमरिंदर सिंह जिस समय पंजाब के मुख्यमंत्री थे, उन्होंने ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि जब मैं मुख्यमंत्री था दो हज़ार अठारह में, ये जो ट्रूडो है ये अमृतसर की यात्रा पे आया था और उस समय मैंने इनसे साफ साफ कहा था कि आप कनाडा में जो लोग khalistani मूवमेंट को बढ़ावा दे रहे हैं, जो khalistani मूवमेंट को चलाना चाहते हैं और भारत में भी लोगों की सपोर्ट कर रहे हैं इस आंदोलन को चलाने के लिए, उनके ऊपर कार्रवाई करिए। जो कैप्टन अमरिंदर सिंह है वो कहते हैं कि उसको मैंने कहा था दो हज़ार अठारह में, लेकिन उसके बाद मैंने देखा कि इसने कुछ नहीं किया, यानी एक तरह से मौन समर्थन इसका है। अब इसका मतलब यह हुआ कि अब वहां चुनाव आने वाले हैं दो हज़ार पच्चीस में, ये सरकार के चुनाव है। इसको लगता है कि तू सिखों की इस तरह की वोट लेकर के और वोट ले लेगा तो ये इसकी भूल है, क्योंकि सिख भी पूरा टोटल इस पक्ष में नहीं है। वो ये रेफरेंडम, भारत से अलग होना, जो पढ़ा लिखा और समझदार सिख है वो कभी भी इसके पक्ष में नहीं है। हालांकि ये कहा जा रहा है कि कुछ लोगों की इच्छा जरूर है कि इस पूरी दुनिया में कहीं एक ऐसा Khalistan हो। तो इस पर आपको बता दूं, सुधीर चौधरी आज तक के जाने माने पत्रकार हैं, उन्होंने अपने ब्लैक एंड व्हाइट कार्यक्रम में ये टुंडरो को सलाह भी दे डाली। उन्होंने कहा भाई देखिए, आपके यहां तो कुल सिखों की जो जनसंख्या आबादी है दो ढाई परसेंट है और आपके यहां क्षेत्रफल बहुत है, जमीन बहुत है, तो आप क्या करें, कोई एक स्टेट Khalistan घोषित कर दें तो वहां भारत के भी सिख जाएं और आपके कनाडा के भी सिख रहें, दे दो एक स्टेट और उसका Khalistan नाम रख दो। भारत में भारत में तो ये होने से रहा, क्योंकि भारत में सब मिलजुल कर रहते हैं और मिलजुल कर ही रहना अब तय हो गया है। अब यहां इस भारत माता के और टुकड़े होना असंभव है और इसीलिए एक सख्त संदेश भारत ने दिया है। भारत के लोगों के साथ साथ कनाडा के लोग भी जिस तरह से वहां अब ये कर रहे हैं, वे आपको बता दूं कि वहां जो है अब इस समय की हालत यह है कि वहां सात आठ लाख सिख आबादी है, जो कुल आबादी का मैंने जैसे बताया ढाई तीन परसेंट है। लेकिन ये जो उन्होंने बात कही है Hardeep Singh Nijjar की मौत को लेकर, इसमें एक बात और है, वो किसने मारा ये अभी तक क्लियर नहीं है। टुंडरो कह रहा है कि हम जांच कराएंगे। सोचिए, मौत के तीन महीने बाद उसकी आंख खुली है, लेकिन इससे कहीं ना कहीं Modi सरकार की तो बड़ाई हो गई है। इनडायरेक्टली लोग चर्चा कर रहे हैं कि अगर ये Modi सरकार ने किया है फिर तो अपने देश की रक्षा के लिए हम करेंगे। हमने पाकिस्तान में घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक कर दिया और एक देश का प्रधानमंत्री अगर कह रहा है कि समुंदर पार करके हजारों किलोमीटर दूर अगर भारत की सरकार इस तरह का कोई ऑपरेशन कर देती है तो ये तो इजराइल की तर्ज पर किया गया एक ऑपरेशन है जो अच्छा संकेत है। और जिस तरह से कनाडा का प्रधानमंत्री khalistani मूवमेंट चलाने वाले या khalistani आतंकवादियों के पक्ष में खड़ा होकर संसद में रो रहा है, इसका मतलब आप समझते हैं, इसका मतलब यह है कि एक देश सरेआम यह कह रहा है कि हमारे देश में हमें सबको बोलने की आजादी है, हम हत्या को नहीं होने देंगे क्योंकि वो हमारे देश का नागरिक है। फिर तो पाकिस्तान, फिर तो जो है तालिबानी, फिर तो कोई भी देश में आतंकवाद पालेगा और फिर उसके मारने पर आप इस तरह की बातें करेंगे तो फिर आतंकवाद के खात्मे की बात ही क्या रही। आतंकवाद का कोई धर्म नहीं होता, ये बात हमने सुनी है। अब इस पर भारत सरकार ने तय कर दिया है कि अब वो कनाडा को सबक सिखाकर दम लेगा और इससे Modi जी का डंका एक बार फिर पूरी दुनिया में बज रहा है कि भाई वाह, Modi जी ने ऐसा बेहतरीन काम किया है, यदि किया है तो। आपकी क्या राय है, ये किसने किया है? क्या टुंडरो जो कह रहा है वो सही है या फिर जो Gurpatwant Singh Pannun कह रहा है, आपको लगता है कि वो कर पाएगा, कि वहां से सभी हिंदुओं को भगा पाएगा? अपनी राय जरूर दें। वंदे मातरम।